Question number two part two, जिसमें हमारे पास एक फंक्शन गिवन है two x cube into sine square of three x, और इस फंक्शन को हमें differentiate करना है यूजिंग logarithmic differentiation, यानी हमें लॉगरिथम को इस्तेमाल करके इस फंक्शन को differentiate करना है। तो हम सबसे पहले इसको लेट करेंगे y equals to two x cube into sine square of three x. उसके बाद हम बोथ साइड्स पर log लेंगे, तो taking log on both sides, तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में log ऑफ y, और हम जो log लेंगे वो नेचुरल log होगा, इक्वल्स टू यहाँ पर log of two x cube multiply by sine square of three x. और अभी हम इस पार्ट पर log का एक ला इस्तेमाल करेंगे, और वो ला हमारे पास ये है कि अगर log ऑफ कोई दो चीज़ मल्टीप्लाई की शक्ल में हो तो उसको हम ऐसे लिख सकते हैं log of a plus log of b, यानी हम log को दोनों के साथ अलग अलग लिखेंगे और बीच में प्लस का साइन देंगे, इक्वल्स टू, तो इधर भी हमारे पास आ जाएगा log of two x cube, उसके बाद plus log of sine square of three x. और अभी हम log का एक और ला इस्तेमाल करेंगे कि अगर log ऑफ कोई भी वैल्यू a हो और उसका पावर हो m, तो हम इस पावर को log से पहले शिफ्ट कर सकते हैं, यानी हम इसको ऐसे लिख सकते हैं m log of a। तो इधर हमारे पास साइन के ऊपर होल स्क्वायर है, तो हम इस स्क्वायर को log से पहले शिफ्ट कर सकते हैं। यहाँ पर हम थ्री को शिफ्ट नहीं कर सकते क्योंकि ये जो पावर है ये सिर्फ x का है। अगर ये टू एक्स होल क्यूब होता तो हम इस पावर को शिफ्ट कर सकते, लेकिन इधर हम इसको शिफ्ट नहीं कर सकते। तो हमारे पास log of two x cube वैसे ही, फिर प्लस टू आ जाएगा पहले log of sine three x. Left hand side पर log ऑफ y, अभी हम differentiate करेंगे इसी को विद रिस्पेक्ट टू x, तो d by d x of y equals to d by d x of log of two x cube plus two वैसे ही d by d x of log of sine three x. और हमारे पास log का फार्मूला ये है कि अगर d by d x of log of x आ जाए तो इसका आंसर हमारे पास वन बाई एक्स आ जाएगा। तो यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास यहाँ पर log ऑफ y है, सिर्फ y नहीं, तो d by d x of log of y, log of y का आंसर हमारे पास आ जाएगा वन बाई वाई।
और उसके बाद d by d x of internal function, यानी ये पार्ट हमारे पास log का differentiation है, उसके बाद उसके इंटरनल फंक्शन y का differentiation, यानी d by d x of y equals to यहाँ पर d by d x of log of two x cube, तो हमारे पास log का differentiation one divided by two x cube आ जाएगा। उसके बाद d by d x of internal function, internal function हमारे पास टू एक्स क्यूब है, फिर plus two d by d x of log of sine three x, तो हमारे पास log का differentiation आ जाएगा वन डिवाइडेड बाय log के बाद हमारे पास साइन है तो साइन थ्री एक्स वैसे ही, उसके बाद d by d x of internal function, तो इस log के लिए internal function sine three x है, इक्वल्स टू यहाँ पर one divided by two x cube, हम इस टू को इस साइड पर लिखेंगे और डी बाई डी एक्स को हम एक्स क्यूब के साथ, फिर प्लस टू वन होगा two divided by sine three x, और d by d x of sine का आंसर हमारे पास आ जाएगा कोसाइन ऑफ थ्री एक्स, और उसके बाद d by d x of internal function, sine के बाद हमारे पास मजीद इंटरनल फंक्शन थ्री एक्स है तो d by d x of three x भी आ जाएगा। और हमारे पास फार्मूला ये है कि d by d x of sine x का आंसर आ जाएगा कोसाइन एक्स, जो कि यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है, इक्वल्स टू यहाँ पर टू और टू होंगे cancel, one divided by x cube multiply by d by d x of x cube का आंसर आ जाएगा थ्री, फिर एक्स का पावर होगा एक कम तो थ्री माइनस वन होगा टू, और ये हमारे पास पावर रूल के मुताबिक है, फिर plus two divided by sine three x into cosine three x, और d by d x of three x का आंसर आ जाएगा हमारे पास थ्री, क्योंकि d by d x of x का आंसर है वन और वन को अगर थ्री से मल्टीप्लाई करें तो उसका आंसर हमारे पास थ्री ही आ जाएगा। और हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में वन डिवाइडेड बाय वाई और d y by d x है, तो हमें सिर्फ d y by d x चाहिए क्योंकि ये चीज़ हमारे पास y का differentiation with respect to x है, तो हम इस y को राइट हैंड साइड पर शिफ्ट करेंगे और ये y इधर डिवाइड में है, राइट हैंड साइड पर जाकर मल्टीप्लाई में चेंज होगा, तो d y by d x equals to यहाँ से हमारे पास एक्स स्क्वायर और इधर से भी एक एक्स स्क्वायर होगा कैंसिल और एक एक्स हमारे पास बच जाएगा, तो बचेगा थ्री डिवाइडेड बाय एक्स, फिर प्लस यहाँ पर टू थ्री ज़ा सिक्स होगा और हमारे पास cosine of three x divided by sine three x, और हमारे पास जो y शिफ्ट होगा वो आकर टोटली राइट हैंड साइड के साथ मल्टीप्लाई होगा। और अभी हम y की जगह y की वैल्यू को पुट करेंगे और हम इन दो फ्रैक्शंस का एलसीएम भी लेंगे, तो x और साइन थ्री एक्स का एलसीएम आ जाएगा x साइन थ्री एक्स, और हम इसी एलसीएम को डिवाइड करेंगे इस फर्स्ट फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर से। तो जब ये चीज़ इस x के साथ डिवाइड होगा, x और x होगा कैंसिल, तो साइन थ्री एक्स जाकर थ्री से मल्टीप्लाई होगा, तो थ्री साइन थ्री एक्स फिर प्लस, और अगर हम एलसीएम को इसके साथ डिवाइड कर ले तो sine three x sine three x होगा कैंसिल, x बच जाएगा, x जाकर ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो आ जाएगा six x into cosine three x multiply by y। y की वैल्यू हमारे पास क्वेश्चन में टू एक्स क्यूब और sine square of three x है। Y की वैल्यू हमारे पास वही क्वेश्चन है जो कि हमने y के बराबर लेट किया हुआ था, तो two x cube sine square three x y की जगह आ जाएगा। और अभी हम यहाँ से इस साइन थ्री एक्स को और एक साइन थ्री एक्स को कैंसिल आउट करके एक साइन थ्री एक्स बच जाएगा। यहाँ से x और x होगा कैंसिल तो दो दाना x बच जाएगा, ये x क्यूब है। तो हमारे पास लास्ट में आंसर आ जाएगा three sine three x plus six x into cosine three x multiply by two into x square into sine three x, और यही हमारे पास आंसर होगा d y by d x का। तो इस क्वेश्चन में हमारे पास एक फंक्शन गिवन था और उसे हमें differentiate करना था यूजिंग Logarithmic differentiation. तो हम सबसे पहले इसी फंक्शन को y के बराबर लेट करते हैं, फिर बोथ साइड्स पर log लेते हैं। log लेने के बाद हम इस पार्ट पर ये लॉ ऑफ log इस्तेमाल करेंगे कि अगर log ऑफ दो चीज़ मल्टीप्लाई की शक्ल में हो तो हम log को दोनों के साथ अलग अलग लिखेंगे और बीच में प्लस का साइन डालेंगे। और उसके बाद हमने एक और लॉ log का इस्तेमाल किया कि अगर log of a to the power m हो तो हम पावर को log से पहले शिफ्ट कर सकते हैं, फिर ये आ जाएगा पावर, फिर log ऑफ a जो कि इस पार्ट पर इस्तेमाल हुआ है और इस पार्ट पर इस्तेमाल होगा नहीं क्योंकि यहाँ पर ये थ्री सिर्फ x का पावर है, ये होल क्यूब नहीं है। अगर होल क्यूब होता तो हम इसको शिफ्ट कर सकते। उसके बाद फिर हम इसको differentiate करेंगे और इन सभी में हमारे पास सबसे पहले ये log का फार्मूला इस्तेमाल होगा कि अगर d by d x of log x हो तो इसका आंसर वन डिवाइडेड बाई x आ जाएगा। X की जगह जो भी चीज़ हो वन डिवाइडेड बाई वही चीज़ आ जाएगा। और ये फार्मूला अप्लाई होने के बाद, सिंप्लीफाई होने के बाद हमारे पास आंसर ये चीज़ आ जाएगा।